हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए जनवरी महीने के पहले हफ्ते की टॉप फाइव सरकारी नौकरियों की जानकारी लेकर आ चुका हूं। आंगनवाड़ी से लेकर रेलवे तक की सभी भर्तियों के बारे में जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेंगी। अगर पांचों भर्तियों को कैलकुलेट करेंगे तो पचपन हज़ार से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी निकल के आएंगी, जिनके लिए आप लोग जनवरी के पहले हफ्ते में आवेदन कर पाएंगे। अठारह से लेकर पचास साल का कोई भी कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएगा। कुछ भर्तियों के लिए बिना किसी एग्जामिनेशन के आपका सिलेक्शन होने वाला है। आवेदन सभी भर्तियों के लिए स्टार्ट हो चुके हैं। एक एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे, सिंगल एप्लीकेशन फॉर्म, और उसके बाद आपकी नौकरी लग जाएगी। मेन एंड वुमेन यानी कि महिला और पुरुष ऑल इंडिया लेवल पर भारत के किसी भी राज्य से आवेदन करने के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपका सपना है साल दो हज़ार चौबीस में किसी अच्छे से डिपार्टमेंट को ज्वाइन करके अच्छी सी पोस्ट पर सरकारी नौकरी पाने का, तो आप सभी लोग इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं या आपने ग्रेजुएशन कर रखी है, सभी के लिए भर्तियां आ चुकी हैं। आगे वन बाय वन करके आपको सभी भर्तियों के बारे में जानकारी देने वाले हैं। वीडियो अगर काम की लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जनवरी महीने की सबसे बड़ी भर्ती मानी जा रही है, जो कि आरपीएफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तरफ से आ चुकी है। www.Nokari Khabar.com की वेबसाइट पे आपको पांचों Government Job की अपडेट मिल जाएगी। इसके अलावा हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको Link प्रोवाइड करा देंगे। बस ये ध्यान रखिएगा, हम नंबरिंग कर देंगे। जैसे एक नंबर पे हमने आरपीएफ के बारे में जानकारी दी है तो एक नंबर पे आपको आरपीएफ की वैकेंसी की जानकारी ही मिलेगी। तो ऐसे पांचों वैकेंसी की अपडेट रहेंगी। आपको जिस भी वैकेंसी के लिए आवेदन करना है, आप डायरेक्ट उस नंबर पे क्लिक करके सीधे वेबसाइट पे आ सकते हैं। आरपीएफ के लिए डेट अनाउंस कर दी गई है, जनवरी के अंदर ही आवेदन शुरू होंगे। चूंकि इसको इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि आज ही कुछ ही टाइम पहले आरपीएफ के नोटिफिकेशन आए हैं, तो आपको इसके बारे में जानकारी मिलनी चाहिए। पूरे एक महीने आवेदन चलेंगे। एप्लीकेशन फीस के बारे में आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पे एज लिमिट अठारह से लेकर पच्चीस साल का कोई भी कैंडिडेट आवेदन करेगा। अभी सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे आरपीएफ की वैकेंसी की जानकारी, दो हज़ार दो सौ पचास पदों पर ये भर्तियां हैं, जहां पे कांस्टेबल की सबसे ज़्यादा यानी कि यहाँ पे टेंथ पास जो कांस्टेबल की पोस्ट है वो दो हज़ार है और एसआई की यहाँ पे दो सौ पचास यानी ग्रेजुएशन पास वालों के लिए दो सौ पचास पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं। तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं कांस्टेबल टेंथ पास और एसआई ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। ये ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। सेंट्रल Government Job होती है रेलवे के द्वारा। सैलरी भी आपको कांस्टेबल में इक्कीस हज़ार सात सौ और इन हैंड में ऑलमोस्ट तीस हज़ार रुपये तक मिलेगा और सब इंस्पेक्टर में पैंतीस हज़ार और इन हैंड में पैंतालीस हज़ार रुपये तक आपको देखने को मिलेगा। CBT, computer based test, PMT, PET और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद मेडिकल के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। सभी इंपॉर्टेंट लिंक यहाँ पे प्रोवाइड करा दिए गए हैं। डाउनलोड नोटिफिकेशन पे यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके आप लोग नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। अभी हम बात करते हैं दूसरी बड़ी भर्ती के बारे में। देख सकते हैं कौशल रोजगार निगम की तरफ से रिक्रूटमेंट है, जहां पे आपको डेट्स मिल जाती हैं पाँच जनवरी तक की, यानी कि केवल पाँच जनवरी तक ही आप लोग इनके लिए आवेदन कर पाएंगे। अप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अठारह से लेकर बयालीस साल का कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर पाएगा। अभी यह नंबर ऑफ वैकेंसी आप लोग देखिए, टोटल यहाँ पे पंद्रह हज़ार एक सौ चौवालीस पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल रहे हैं। इसके अंदर कौन कौन सी पोस्टें हैं, आपको नर्स की पोस्ट मिल जाएगी, फोरमैन की पोस्टें मिल जाएंगी, सुपरवाइजर की पोस्टें मिल जाएंगी, टेक्नीशियन की पोस्टें मिल जाएंगी, हेल्पर की पोस्टें और साथ में बीएमएस ऑपरेटर की पोस्टें मिल जाएंगी। ये एक ऐसी वैकेंसी है, इसके अंदर अगर आप आवेदन करते हैं तो विदेश में आपकी पोस्टिंग होती है, चाहे वो यूएसए हो चाहे वो दुबई हो, यानी कि बाहर के कंट्री में आपकी ज्वाइनिंग होगी। इसके लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो करना होगा। टेंथ ट्वेल्थ पास है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल की job मिल जाती है। भारत के किसी भी राज्य से महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन के बाद आपको चालीस हज़ार रुपये तक का वेतन मिलेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। और सिलेक्शन आपका कैसे होगा, एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, देन आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस से गुजरना होगा। कैसे आवेदन कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे जानकारी है और सभी इंपॉर्टेंट लिंक यहाँ पे दे दिए गए हैं। मैं सभी को ओपन करूंगा, वीडियो लंबी हो जाएगी, आप मैनुअली इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों तीसरी नंबर वैकेंसी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज यानी आईसीडीएस की तरफ से, आंगनवाड़ी की तरफ से रिक्रूटमेंट है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो तीस बारह दो हज़ार तेईस यानी तीस दिसंबर से इसके लिए आवेदन शुरू है, जो कि इकतीस एक दो हज़ार चौबीस इकतीस जनवरी तक चलने वाले हैं। अप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, आप लोग निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। मेल एंड फीमेल दोनों इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इक्कीस से लेकर अड़तीस साल तक आपकी जो एज है वो अलाउ करी गई है पोस्ट वाइज। इसके अलावा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो दो हज़ार आठ सौ पंचानबे पदों पर यह भर्ती है। देखिए कौन कौन सी पोस्टें आपको मिलेंगी। एक तो मिल जाएगी आईसीडीएस सुपरवाइजर की फीमेल में, उसके बाद आपको मिल जाएंगी रेवेन्यू इंस्पेक्टर की, उसके बाद आपको मिल जाएगी असिस्टेंट रेवेन्यू इंस्पेक्टर की, उसके बाद अमीन की, उसके बाद आपको फील्ड सर्वेयर की। बस एक पोस्ट ऐसी है आईसीडीएस सुपरवाइजर यानी कि आंगनवाड़ी महिला सुपरवाइजर की भर्ती के लिए केवल महिलाएं आवेदन करेंगी। बाकी पोस्टों के लिए महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अलग अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी है, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट पास आवेदन करेंगे। ऑल इंडिया लेवल की आपको job मिल जाती है। मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये का आपको वेतन भी मिलेगा। एग्जामिनेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन भी होने वाला है। उसके बाद सेम प्रोसेस वही इंपॉर्टेंट Link आपको मिलेगा। डाउनलोड नोटिफिकेशन के सामने जो क्लिक की बटन है, इस पर क्लिक करके आप लोग नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, जो फोर्थ नंबर वैकेंसी है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए आपका डायरेक्ट इंटरव्यू होना है, किसी भी तरह का कोई भी एग्जाम आपको नहीं देना होगा। Tata institute of fundamental research की तरफ से रिक्रूटमेंट है। इसके बाद इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो 4 जनवरी इसके आवेदन करने की आखिरी डेट है, यानी कि यहाँ पे आपको जल्दी ही जो है तो इंटरव्यू के लिए जाना होगा। अप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे जो आपकी एज है 18 से 28 साल तक की रखी गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी वेरियस है। यहाँ पे आपको सुपरवाइजर ट्रेनिंग के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन मिल जाते हैं। अगर आप लोग टेंथ ट्वेल्थ पास हैं, साथ में डिप्लोमा वगैरह है तो आवेदन कर सकते हैं। सेम यहाँ पे ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी। भारत के किसी भी राज्य से महिला और पुरुष कोई भी आवेदन कर सकता है। छः महीने का ट्रेनिंग पीरियड रहेगा, जहाँ पे फिक्स सैलरी आपको तेईस हज़ार रुपये दी जाएगी। उसके बाद आपको जब परमानेंट यहाँ पे जॉब दी जाएगी तो अब ये सैलरी बढ़ा दी जाएगी। इंटरव्यू के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। आप लोग जल्दी से जल्दी यहाँ पे जाएँ, डाउनलोड नोटिफिकेशन के सामने जो क्लिक here की बटन है इस पर एक बार क्लिक करेंगे, आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड होकर आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की अपनी आखिरी और बड़ी भर्ती के बारे में बात करेंगे जो कि रेलवे की तरफ से ही है। Railway recruitment cell, railway clerk recruitment के बारे में हम बात कर रहे हैं। इसके शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुके हैं, जस्ट आरपीएफ के बाद ही नोटिफिकेशन आए हुए हैं। इसके लिए आप लोग आवेदन 15 जनवरी से लेकर 15 फरवरी तक कर पाएंगे, यानी पूरे एक महीने आवेदन चलने वाले हैं। अच्छी खासी नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे आपको अप्लीकेशन फीस के रूप में जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को 500 और एससी एसटी और पीएच कैटेगरी के कैंडिडेट को दो सौ रुपये पे करनी होगी। एज लिमिट की बात करें तो आपकी एक एक दो हज़ार चौबीस से अठारह से लेकर चालीस साल की होनी चाहिए। उसके बाद बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में। आपको टोटल बासठ सौ पदों पर ये भर्तियां देखने को मिलेंगी, जहां पे तीन तरह की पोस्टें रखी गई हैं। पहली पोस्ट आपकी सीनियर क्लर्क की है, उसके बाद आपको जूनियर क्लर्क की मिलेंगी और आखिरी में टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की पोस्टें आपको देखने को मिलेंगी। एलिजिबिलिटी की बात करें तो टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएट पास कैंडिडेट इन पदों पर आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिल जाती है। मेल एंड फीमेल कोई भी आवेदन कर सकता है। इसके बाद यहाँ पे सैलरी की बात करें तो ऑलमोस्ट यहाँ पे लमसम में थर्टी थाउजेंड यानी कि तीस हज़ार रुपये की सैलरी आपको देखने को मिलेगी। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो एग्जाम, मेडिकल एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। सभी इंपॉर्टेंट Link यहाँ पे दिए गए हैं। इस भर्ती के बारे में जानकारी मैं आज कुछ ही टाइम बाद यानी कि दोपहर के एक बजे के लगभग में पोस्ट करूंगा, जिसके अंदर कंप्लीट नोटिफिकेशन के बारे में भी आपको बताया जाएगा। उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी भर्तियों का Link वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर एक बार उसको देखें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।